गुड इवनिंग दोस्तों। आज मैं आपको मैन पावर प्लानिंग की आइडिया देता हूँ कि सपोज़ अगर एक हमें हंड्रेड बेडेड हॉस्पिटल जिसका स्क्वायर फीट एरिया एक लाख है और उसमें हंड्रेड परसेंट ऑक्यूपेंसी है तो आप अपनी मैन पावर की प्लानिंग housekeeping की कैसे करेंगे? तो सबसे पहले तो हम housekeeping क्लीनर्स की मैन पावर प्लानिंग कर लें। तो आ, आ, उसके लिए हमें सबसे तो पहले टोटल एरिया को 2000 और या 3000 स्क्वायर फीट पर आवर के हिसाब से, जो कि स्टैंडर्ड एक स्टैंडर्ड है, उस हिसाब से हम उसको डिवाइड करते हैं। तो जैसे कि एक लाख को हमने, एक लाख स्क्वायर फीट को हमने ढाई हज़ार स्क्वायर फीट से डिवाइड किया तो वो आ गया आपको फोर्टी आवर्स ऑफ़ क्लीनिंग, यानी कि one lakh square feet area clean करने के लिए हमें फोर्टी आवर्स की क्लीनिंग चाहिए। फोर्टी आवर्स को अगर हम मेन डेज में या शिफ्ट में क्लासीफाई करें तो उसको आठ से डिवाइड कीजिए तो आपको पाँच मेन डेज आ गया। अब पाँच मेन डेज में आपका एक शिफ्ट कवर हुआ। तो चूँकि <clears throat> किसी भी अच्छे हॉस्पिटल्स में मिनिमम थ्री टाइम्स की क्लीनिंग अलाउ की जाती है और वहाँ की हाइजीन और इन्फेक्शन कंट्रोल मेंटेन रखने के लिए थ्री टाइम्स क्लीनिंग मैंडेटरी है। तो अगर हम फाइव को थ्री से मल्टीप्लाई करें तो वो फिफ्टीन हो गया। अब जैसे कि हंड्रेड बेड के हॉस्पिटल में दो बड़े पब्लिक वॉशरूम और दो फीमेल वॉशरूम भी हो सकते हैं तो उसके लिए हमने सिक्स मैन पावर housekeeping का अलग से ले लिया। जीडीएस का कैलकुलेट करते हैं क्योंकि अधिकतर अस्पताल में housekeeping के अंदर जीडीएस भी आते हैं। तो अगर जैसे hundred percent occupancy hundred bedded hospital की ऑक्यूपेंसी को हम आईसीयू, इमरजेंसी और वार्ड में कन्वर्ट करें तो सपोज़ हमारे आईसीयू में ट्वेंटी बेड से जो भरे हुए हैं, आईसीयू में ट्वेंटी बेड्स, इमरजेंसी में टेन बेड्स और वार्ड में अगर सत्तर बेड है और वो पूरे ऑक्यूपाइड है, तो आईसीयू में हम सेवन पेशेंट पे एक जीडीए रख सकते हैं मिनिमम, ताकि उनको बेटर केयर मिल सके। क्योंकि अगर जीडीए की संख्या बहुत कम होगी, पेशेंट जीडीए रेशियो कम होगा तो पेशेंट को प्रॉब्लम हो सकता है। सेम इन इमरजेंसी, क्योंकि इमरजेंसी एक बिजी यूनिट होता है, वहाँ क्रिटिकल केस आते हैं, एक्सीडेंट के केस आते हैं, तो उसमें तुरंत अटेंटिवनेस ज़रूरी होता है, इसलिए वहाँ पे पेशेंट और जीडीए का रेशियो उस हिसाब से ही रखना पड़ेगा। हमने यहाँ फाइव इस टू वन रखा है और वार्ड्स में हम पेशेंट के रेशियो नाइन इस टू वन रखते हैं।
तो इस हिसाब से हमें आईसीयू आप कैलकुलेशन देख सकते हैं। तो उस हिसाब से तीन शिफ्ट के लिए हमें आईसीयू में नौ जीडीए, इमरजेंसी में छः जीडीए और वार्ड में चौबीस जीडीए चाहिए। इसके अलावा ट्रांसपोर्ट डेस्क के लिए भी जीडीए रखने पड़ेंगे ताकि पेशेंट को व्हील चेयर स्ट्रेचर से लाना ले जाना और डिस्चार्ज के काम्स, डॉक्यूमेंट्स मूवमेंट के काम्स, रिकॉर्ड्स शिफ्टिंग के काम, ये सब के लिए ट्रांसपोर्ट डेस्क के स्टाफ हम रख सकते हैं। तो टोटल 44 जीडीएस अगर हम इनको जोड़ें तो 44 जीडीएस आ जाएगा। 44 जीडीएस, 21 हाउसकीपिंग्स मैंने आपको पहले कैलकुलेशन बता दिया। इसके अलावा लॉन्ड्री के स्टाफ वो भी हाउसकीपिंग में ही आते हैं, तो आप सात लॉन्ड्री स्टाफ आपको रखने पड़ेंगे, जिसमें दो को आपको वाशर एक्सट्रैक्टर के लिए रखना पड़ेगा, दो आपको प्रेशर और प्रेसिंग के लिए और कैलेंडरिंग के लिए रखना पड़ेगा, दो आपको for uniform counter uniform stacking के लिए रखना पड़ेगा और एक स्टाफ को आप लिनन एंड यूनिफॉर्म ट्रांसपोर्टेशन के लिए भी रख सकते हैं। गार्डनर्स हंड्रेड बेड के हॉस्पिटल में बहुत बड़ा एरिया नहीं होता है, तो आप एक गार्डनर रख के अपना वहाँ ग्रीनरी का काम चलवा सकते हैं। इसके बाद ग्लास एंड फसाड क्लीनिंग के लिए आप दो मेन पावर रख के अपनी इंटरनल अंदर अगर पब्लिक वॉशरूम है उसके मिरर या जहाँ भी आपके कॉरिडोर्स में विंडो है या ग्लास डोर्स है उसको क्लीन करवा सकते हैं। फसाड में अगर स्पाइडर को लटक के क्लीन करना है तो आप वो भी करवा सकते हैं। वो पेस्ट कंट्रोल टेक्नीशियन आप एक शिफ्ट में रखेंगे, आपका काम चल जाएगा। तो इस हिसाब से अगर हम सबको जोड़ दें तो forty four G D S, twenty one housekeepers, laundry staff seven, gardeners one, facade cleaner two, pest controlling two, तो total seventy six man power hundred percent occupancy में आपको किसी भी अस्पताल को आराम से चलाने के लिए चाहिए। इसके अलावा आप चार सुपरवाइजर्स रख सकते हैं ताकि आपका शिफ्ट में जो भी 75 आपके पास मैन पावर है उनको अच्छे से सुपरवाइज किया जा सके, उनकी अच्छी से ट्रेनिंग कराई जा सके और उनका यूटिलाइजेशन प्रॉपरली हो सके, ये देख देखा जा सके कि कोई स्टाफ कहीं टाइम पास तो नहीं कर रहा है। तो तीनों शिफ्ट में आप, आप एक एक सुपरवाइज़र रख सकते हैं। एक सुपरवाइज़र को आप रिलीवर की तरह यूज कर सकते हैं और मॉर्निंग शिफ्ट में जैसे एक एक आपने डाल दिया रिलीवर की ड्यूटी के अलावा किसी दिन बचा तो आप उनको एक मॉर्निंग शिफ्ट में आप दो सुपरवाइज़र रख सकते हैं, ताकि रश आवर मॉर्निंग शिफ्ट में ही अधिकतर रहता है, तीन बजे तक, चार बजे तक तो वो आपका मैनेज हो जाएगा। प्लस आपकी इन्वेंट्री में, स्टोर्स में, उसमें भी हेल्प ये कर सकते हैं एक्स्ट्रा सुपरवाइज़र। और एक Housekeeping मैनेजर का तो होना ज़रूरी है, ताकि सारे डिपार्टमेंट से कोऑर्डिनेट किया जा सके, सारे रिपोर्ट्स रेडी करा कराए जा सके, सारे ऑडिट्स के लिए प्रिपरेशन करवा करा करा सकेगा वो मैनेजर। तो इसकी तो ये टोटल आपको मैन पावर कैलकुलेशन और प्लानिंग budgeting अगर हम बोल ले, आप अगर कोई नया हॉस्पिटल खुल रहा है जिसमें हंड्रेड परसेंट ऑक्यूपेंसी रहेगा तो हम ये कर सकते हैं। और इसके अलावा बेस्ड ऑन ऑक्यूपेंसी हम मैन पावर रिड्यूस भी कर सकते हैं। सपोज हॉस्पिटल की ऑक्यूपेंसी सिक्सटी परसेंट है या सेवेंटी परसेंट है, तो उस हिसाब से हम आईसीयू वार्ड्स से पेशेंट जीडीएस के रिडक्शन कर सकते हैं। Thank you. मेरे को लग रहा है कि आपको ये पसंद आया होगा और ये वीडियो मैंने अपने एक सब्सक्राइबर की डिमांड पे ही ये वीडियो मैं बनाया हूँ, ताकि उनको ये चीज़ समझ में आ सके और आप लोग को भी समझ में आ सके। Thank you.